नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। tgt hindi 2011 का solved paper है ये, जिसकी परीक्षा 17 जून 2016 को हुई थी। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी प्रीवियस ईयर का पेपर देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है tgt hindi, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो पिछले ईयर्स यानी 2021 तक के tgt hindi के solved paper भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, चौरासी वैष्णव की वार्ता किस लेखक की रचना है? ये लेखक हैं गोस्वामी गोकुल नाथ के। क्वेश्चन नंबर दो है, रानी केतकी की कहानी के रचनाकार कौन थे? तो इसके रचनाकार थे ईसा अल्लाह खां। क्वेश्चन नंबर तीन है, इनमें से सदल मिश्र की रचना कौन सी है? तो सदल मिश्र की रचना है नासिकेतोपाख्यान। डी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चार है, सरहपा का संबंध किससे संबंधित है? सरहपा, तो इसका संबंध है सिद्ध साहित्य से। क्वेश्चन नंबर पांच है, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम क्या है? इसके लेखक का नाम है दयानंद, यानी स्वामी दयानंद। क्वेश्चन नंबर छह है, आदिकाल को वीरगाथा काल किसने कहा है? तो आदिकाल को वीरगाथा काल किसने कहा है? तो ये कहा है रामचंद्र शुक्ल ने। सी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सात है, पृथ्वीराज रासो के रचयिता का नाम बताइए। तो पृथ्वीराज रासो के रचयिता का नाम है चंद्र बरदाई। क्वेश्चन नंबर आठ है, कबीरदास किस काव्यधारा का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो ये करते हैं संत काव्य का। क्वेश्चन नंबर नौ है, खुमाण रासो की रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता है दलपति विजय। ये सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दस है, इनमें से कौन से कवि संत कवि नहीं है? संत कवि नहीं है तो वह है तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इनमें से सूफी काव्य धारा का कवि कौन सा नहीं है? तो इसमें नाभादास जो है सूफी, सूफी काव्य धारा के कवि नहीं है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निर्गुण काव्य धारा की प्रवृत्ति है। तो इनकी प्रवृत्ति है रूढ़िवादियों एवं बाह्य आडंबरों का विरोध। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पद्मावत के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता है जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी इनका पूरा नाम है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, पद्मावत किस भाषा में लिखा गया है? तो पद्मावत जो है अवधी भाषा में लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अष्टयाम के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता है नाभा दास। क्वेश्चन नंबर सोलह है, दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं गोकुल नाथ।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, नंददास किस काव्यधारा से संबंधित हैं? तो नंददास जो है कृष्ण काव्यधारा से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, सुरसागर किस भाषा की कृति है? तो सुरसागर जो है ब्रज भाषा की कृति है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, इनमें से सुर की रचना कौन सी नहीं है? तो रास पंचाध्याय जो है सुर की रचना नहीं है। क्वेश्चन नंबर बीस है, इनमें से कृष्ण भक्त कवि कौन सा नहीं है? तो तुलसीदास जो है कृष्ण भक्त कवि नहीं है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, तुलसीदास की भक्ति का स्वरूप क्या था? तो इनकी भक्ति का स्वरूप था दास्य, दास्य था। क्वेश्चन नंबर बाईस पर आते हैं, इनमें से कौन सा ग्रंथ तुलसीदास द्वारा रचित नहीं है? तो रस मंजरी ये तुलसीदास द्वारा रचित नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, इनमें से कौन सा महाकाव्य अवधी भाषा में यानी अवधि में लिखा गया है? तो वह है रामचरित्र मानस। सी सही होगा इसमें, रामचरित मानस। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, रीतिकालीन कवियों की काव्य भाषा क्या थी? इसकी काव्य भाषा थी ब्रज भाषा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, रीतिकालीन के उस कवि का नाम बताइए जिसने वीर रस में कविता लिखी। तो वो था भूषण। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, बिहारी सतसई किस भाषा का काव्य ग्रंथ है? तो बिहारी सतसई जो है ये ब्रज भाषा का काव्य ग्रंथ है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, सुजान शब्द का प्रयोग किस कवि की कविता में सर्वाधिक हुआ है? तो ये हुआ है घनानंद। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, इनमें से कौन सा कवि रीति मुक्त नहीं है? तो वह है केशव दास। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, कवि प्रिया के रचनाकार का नाम बताइए। तो कवि प्रिया के रचनाकार का नाम पूछा जा रहा है इसमें, तो वो है केशव। क्वेश्चन नंबर तीस है, इनमें से कौन सी भारतेंदु की रचना नहीं है? तो वह है पद्मावती नहीं है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, इनमें से कौन सा नाटक भारतेंदु जी का नहीं है? तो वो है रणधीर प्रेम मोहनी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, हिंदी समालोचना के सूत्रपात के लिए भारतेंदु युग की कौन सी पत्रिका उल्लेखनीय है? पत्रिका का नाम पूछा जा रहा है तो उस पत्रिका का नाम है कवि वचन सुधा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, इनमें से सरस्वती पत्रिका के संपादक का नाम क्या है? तो इनका नाम है महावीर प्रसाद द्विवेदी।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किसने कहा? ये कहा गया था किसके द्वारा? डॉक्टर नागेंद्र के द्वारा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कौन सा कवि छायावादी नहीं है? तो वह है जायसी छायावादी नहीं है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, छायावाद के प्रमुख कवियों में से किसमें गीतों की मधुर वेदना की मर्माव्यक्ति अधिक है? तो वह है पंत। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, प्रगतिवादी काव्य सृष्टि है, तो वह है यथास्थितिवादी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, इनमें से कौन सी रचना केदारनाथ अग्रवाल की नहीं है? केदारनाथ अग्रवाल की नहीं है ये पूछा जा रहा है इसमें, तो वह है युगधारा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, प्रयोगवाद के प्रवर्तक के अनुसार प्रयोगवादी कवि का मुख्य तथ्य क्या था? इसका मुख्य तथ्य क्या था? नई राहों का अन्वेषण। क्वेश्चन नंबर चालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा तार सप्तक का कवि नहीं है? तो वह है शमशेर बहादुर सिंह। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, अज्ञेय कौन से वाद के कवि हैं? तो अज्ञेय जो हैं प्रयोगवाद के कवि हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, हिंदी की पहली कहानी लेखिका है। तो हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम पूछा जा रहा है, तो वह है बंग महिला। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, गुलाबी बन्नो कहानी के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं धर्मवीर भारती। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, अलका जयशंकर प्रसाद के किस नाटक की पात्र है? तो ये है चंद्रगुप्त की। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, अशोक के फूल निबंध के रचयिता हैं, तो इसके रचयिता है हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, इनमें से कौन सी स्वीकृति आत्मकथा है? तो वो है अर्ध कथानक। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, अर्ध कथानक किस विधा की रचना है? तो वह है आत्मकथा के। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, प्रसाद द्वारा रचित इरावती कैसा उपन्यास है? तो ये यथार्थवादी उपन्यास है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, इनमें से कौन सा उपन्यास प्रेमचंद्र का नहीं है? तो वह है शेखर एक जीवनी। क्वेश्चन नंबर पचास है, हिंदी में रिपोर्टाज का आरंभ किस युग में हुआ? तो ये हुआ था प्रासादोत्तर युग या छायावादोत्तर युग में। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, हमारी यात्रा के यात्रा वृत्तकार हैं, तो वह है लोचन प्रसाद पांडे। क्वेश्चन नंबर बावन है, बनारसी दास चतुर्वेदी के रेखा चित्र हैं, तो इसके रेखा चित्र होगा उपयुक्त दोनों रेखा चित्र और सेत बंधु।
क्वेश्चन नंबर तिरपन है, अमिट रेखाएं स्मरण रेखा चित्रकार हैं, तो इसके चित्रकार हैं सत्यवती मलिक। क्वेश्चन नंबर चौवन है, गणेश शंकर विद्यार्थी रचित गांधी की जीवनी है, तो इनकी जीवनी है अकाल पुरुष गांधी। इनमें से जगन्नाथ दास रत्नाकर की कृति छाटिए, तो इसकी कृति छाटिए ये पूछा है उद्धव शतक। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, निहार की रचना किसने की? तो निहार की रचना की थी महादेवी वर्मा ने। क्वेश्चन नंबर संतावन है, शिवराज भूषण के रचयिता का कवि कौन है? तो इसके कवि का नाम पूछा जा रहा है तो वह है भूषण। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, इनमें से सूरदास की कृति कौन सी है? तो वो है साहित्य लहरी। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तो वह है साकेत। क्वेश्चन नंबर साठ है, इनमें से कौन सा जोड़ा सही है? तो वो जोड़ा है महादेवी वर्मा निहार। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, इनमें से कौन सा जोड़ा सही है? तो वह है प्रिय प्रवास हरियौध। क्वेश्चन नंबर बासठ है, महाकवि भूषण की रचना है, तो महाकवि भूषण की रचना है छत्रसाल दशक। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, भरत मुनि ने रस सूत्र का विवेचन अपने किस ग्रंथ में किया? तो ये किए थे नाट्य शास्त्र में। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, अनुभावों को कितने भेद होते हैं? तो अनुभावों के कितने भेद होते हैं? तो इसमें चार भेद होते हैं अनुभाव के। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, वीरों का कैसा हो बसंत में किस रस की सृष्टि हुई है? तो इसमें जो है वीर रस की सृष्टि हुई है। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, दुख ही जीवन की कथ रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है? इसमें जो है करुण रस है, ये सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, उपयुक्त पंक्ति में से कौन सा रस है? इसमें कौन सा रस है पूछा जा रहा है। देखिए क्वेश्चन गलत है, इसमें भक्ति रस होगा, अगर आंसर आएगा तो भक्ति रस होगा ये। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, मेरी भव बाधा हरो राधा नगरी सोए, जा तन की झाई परे श्याम हरित दुत होई। में पूछा जा रहा है कि इसमें कौन सी जो है पंक्ति में कौन सा रस है, तो इसमें आपका जो है भक्ति रस होगा, ये सही होगा।
क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, निम्न में से कौन मात्रिक छंद है? इसमें जो है उपयुक्त सभी होगा, दोहा, चौपाई, रोला। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, छंद शास्त्र के प्रणेता आचार्य माने जाते हैं, तो ये माने जाते हैं पिंगल, बी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, मंगल भवने मंगल हारी द्रबहु सो दशरथ अजिर बिहारी, इन पंक्तियों किस छंद का प्रयोग किया गया है? तो कौन सा छंद का प्रयोग किया गया इसमें? तो इसमें छंद है आपका चौपाई का, बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं की सूल, इस पंक्तियों में कौन सा छंद है? इसमें आपका रोला छंद है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, सुर सुर तुलसी शशि उडगन केशव दास और कवि खोत सम जेहत तेहत करे प्रकाश, इन पंक्तियों में किस अलंकार का प्रयोग हुआ है? इसमें प्रयोग हुआ है विरोधाभास का, डी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधखुला अंग, खिला हो ज्यों बिजली का फूल मेघ बन बीच गुलाबी रंग, इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? इन पंक्तियों में अलंकार आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, चरण कमल बंधो हरिराई में कौन सा अलंकार है? तो इसमें अलंकार है रूपक अलंकार। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, बिहार की राजधानी पटना किस बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है? तो ये है मगही, सी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, खड़ी बोली की पहली रचना है। तो खड़ी बोली की पहली रचना का नाम है प्रेम सागर। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है? तो कौन सी बोली नहीं आती है? तो वह है कौरवी। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, पश्चिमी हिंदी की कितनी बोलियां हैं? तो पश्चिमी हिंदी की जो है पांच बोलियां हैं। पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, बिहारी हिंदी, ये पांच बोलियां हैं। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, बनाफरी किसकी उपबोली है? तो ये बघेली की है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, सिंधी भाषा का संबंध किससे है? तो सिंधी भाषा का संबंध है ब्राचड से। क्वेश्चन नंबर बयासी है, हिंदी किस परिवार की भाषा है? तो हिंदी जो है भारोपी परिवार की भाषा है। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, कौरवी भाषा का उदय किससे हुआ? कौरवी भाषा का उदय हुआ पश्चिमी हिंदी से। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, निम्नलिखित में से कौन देशज शब्द है। कौन जो है देशज शब्द है? तो वह है जूता देशज शब्द है। क्वेश्चन नंबर पचासी है, दशानन निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है? ये जो है योग रूढ़ शब्द है। क्वेश्चन नंबर छियासी है, निम्नलिखित में से कौन मूर्धन्य ध्वनि नहीं है? तो इसमें जो है ढ मूर्धन्य ध्वनि नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्तासी है, निम्नलिखित में से कौन एक अल्प प्राण ध्वनि है? तो इसमें क जो है अल्प प्राण ध्वनि है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ? तो देवनागरी लिपि का विकास हुआ था ब्राह्मणी से। क्वेश्चन नंबर नवासी है, देवनागरी लिपि में स्वर्ण वर्णों की संख्या है, तो वह है कितनी है? ग्यारह। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, देवनागरी लिपि मूलतः क्या है? तो देवनागरी लिपि मूलतः क्या है? तो वह है अक्षरात्मक है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, देवनागरी लिपि के विषय में क्या सत्य नहीं है? तो वह है यह वर्णात्मक लिपि है, यह सत्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, तोता डाली पर बैठा है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसमें अधिकरण कारक है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, साधु आ रहे हैं वाक्य में साधु का वचन निर्धारित कीजिए। इसमें जो है एक वचन है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो वह है अरहर। अरहर जो है स्त्रीलिंग है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, विद्याभ्यास का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका होगा विद्या प्लस अभ्यास। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, नील गाय में कौन सा समास है? तो नील गाय में जो है कर्मधारय समास है। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, त्रिभुज शब्द में कौन सा समास है? तो त्रिभुज शब्द में जो है द्विगु समास है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, अपने हाथ से स्वयं काम करो वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा? तो इसका शुद्ध रूप होगा अपना काम स्वयं करो, अपना काम स्वयं करो। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, रामेण शब्द रूप में कौन सी विभक्ति है? इसमें तृतीया विभक्ति है। क्वेश्चन नंबर सौ है, बादल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो बादल का पर्यायवाची शब्द भरकट ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, अर्वाचीन शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? अर्वाचीन शब्द का विलोम शब्द होगा प्राचीन। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, आकृति शब्द का संभिन्नात्मक क्या है? तो इसका अर्थ होगा ए बनावट। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, छाती के बल चलने वाला के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसको कहा जाता है कुरंग।
क्वेश्चन नंबर 104 है, बरस पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। इसका सही अर्थ है अत्यधिक क्रोधित होना। क्वेश्चन नंबर 105 है, छठी का दूध आना का सही अर्थ क्या है? तो इसका सही अर्थ है बुरा हाल होना। क्वेश्चन नंबर 106 है, मालविग्नामित्र नाटक के लेखक का नाम बताइए। तो इसके लेखक का नाम है कालिदास। क्वेश्चन नंबर 107 है, इनमें से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? तो वो है प्रतिमा नाटकम, ये कालिदास की रचना नहीं है। क्वेश्चन नंबर 108 है, मालती माधव रचना के लेखक का नाम बताइए। तो इसके लेखक का नाम है भवभूति। क्वेश्चन नंबर 109 है, इनमें से कौन सी रचना भारवी की है? तो वह है किरातार्जुनीय। क्वेश्चन नंबर 110 है, शिशुपाल वध के लेखक का नाम बताइए। शिशुपाल वध के लेखक का नाम है माघ। क्वेश्चन नंबर 111 है, इनमें से कौन सी रचना दंडी की है? तो वह है दस कुमार चरित की। क्वेश्चन नंबर 112 है, नैषधीय चरित रचना के लेखक का नाम बताइए। इसके लेखक का नाम है श्री हर्ष। क्वेश्चन नंबर 113 है, विद्यालय का सही संधि विच्छेद कीजिए। तो विद्यालय का सही संधि विच्छेद है विद्या प्लस आलय, ये सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 114 है, महोत्सव शब्द में कौन सी संधि है? तो महोत्सव शब्द में जो है गुण संधि है। क्वेश्चन नंबर 115 है, सच्चित शब्द में कौन सी संधि है? तो इसमें आपका जो है व्यंजन संधि है, इसमें व्यंजन कहीं दिया नहीं है। क्वेश्चन नंबर 116 है, गृह गच्छति, गृह गच्छति शब्द का संधि विच्छेद करना है, तो इसका होगा गृहम गच्छति। क्वेश्चन नंबर 117 है, महात्मा शब्द में कौन सा समास है? तो महात्मा शब्द में जो है अव्ययी भाव है। क्वेश्चन नंबर 118 है, प्रतिदिनम शब्द का समास विग्रह कीजिए। इसका समास विग्रह होगा दिन दिन प्रति। क्वेश्चन नंबर 119 है, सरिते शब्द रूप में कौन सी विभक्ति है? तो इसमें विभक्ति पूछ रहा है, तो इसमें जो है चतुर्थी विभक्ति है। क्वेश्चन नंबर 120 है, जगत शब्द रूप में कौन सी विभक्ति है? तो इसमें विभक्ति है आपका एक वचन। क्वेश्चन नंबर 121 है, तिथिष्ठ धातु रूप में कौन सा लकार है? तो इसमें लट लकार है। क्वेश्चन नंबर 122 है, अपबत धातु रूप में कौन सा लकार है? इसमें जो है लंग लकार है। क्वेश्चन नंबर 123 है, प्रजा भय स्वस्ति शब्द में कौन सा कारक है? इसमें कारक है संप्रदान का। क्वेश्चन नंबर 124 है, सहस्तु प्रधाने में कौन सा कारक है? इसमें कारक है करण। क्वेश्चन नंबर 125 है, राम गृहम गच्छति शब्द का हिंदी अनुवाद कीजिए। इसका हिंदी अनुवाद है राम घर जाता है, ये सही होगा। तो ये था tgt hindi 2011 का solved paper. तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।